आदो सब्सक्राइब्स टो चैनल में आज मैं मटन कोर्मा बड़ा के दिखाऊंगे मटन करी कहते हैं इसे शुरू करते हैं हमने एक किलो मटन लिया है आप देख सकते हैं हमने फिराय के लिए दो बड़ी प्याजे चौपकी है और ग्रेवी के लिए हमने टमाटर लिया है दो टीमाटर है एक लैसुन की पुद्टी है तीन हरी मर्च है और चोटी सी अबरा की गाठ है देख सकते हैं इताले मं आ जाइए तामने एक चमच हल्दी बाडर लिया है यह चमच लाल भीर्च condol लिया है दो चमच दमने धनीया पाड़र लिया है अब हम इसमेन घ्रेवी में डालने के लिए हमने चान मखाने लिया थोड़ी शी मिंग्यली है यहां अब हमने फिराए के लिए मटन को पाच्छे लॉंहे लिए हैं काली मिर्च जीरा दालची होडी तिलाई ची गसहेची ड्ली चाय 5 और 3 थैस पद़ गए मतन को तलने केली यह दाई लिया है में जैजी मैल आती है मतन में तो खतम हो जाएदा यूरे यह में दाई लिया है। राइलाव रखता है मास्टार स्फाइव cream मास्टर उयल wybट किया एक नश्याज है तो हम इसमें प्यास डालेंगे, कर्म हो चुगा तरह तो हम इसमें प्यास डालेंगे, प्यास को हमें हलका सा भूनना है, एक मिनट और इसे हलके से भूननेंगे, फिर हम इसे आधी प्यास निखाल लेंगे, और आधी हम जो हमने टीमाटर लैसून अदरा का पेस्ट लिया है, उतना हम पीस लेंगे, प्यास हमने थोड़ी सी भून ली है, तो हम आधी प्यास इसे निखालनी है, आदे प्याज हम इसमें प्यादे देंगे इसे प्रावन होने देंगे क्योंकि हमें इसमें मटन को तलना है फ्राई करना है प्यास जो हमने हल्की सी फिराय किये तो इसमें हम ताल मखांगे डालेंगे हम इसके अंदर मीङगे जो दालेंगे और हम इसमें तोड़ा 2 दो चमज हम इसमें डही डाले डाला कि इसका स्मूध पेस्ट बनेगा फिल मैं आपको इसे पीश के दिखाती हूं हमने पेस्ट बना लिया है आप देख सकते हैं घई डालत है इसलिए पेस्ट बहारा बड़ा स्मूध बना है अच्छा बना है हमने जो फ्यास तल्ले के लिए बचाई थी तोड़िटी हमाई फ्यास अच्छी तरह से तल चुकी है जो हम इसकंदर मसाले आट करेंगे जो हमें फ्राई के लिए हैं तेस पत्तर डालेंगे हम जीरा जो हमने अभी आपको दिखाया था यह फड़गर मसाले बोलते हैं यह डा जाए इसमें बहुत अच्छी स्मेल आती है अच्छी तरह ओयल में फिलेवर मिल चुके है इसके जो हमने खड़गर मसाले डाले के अब हम इसके अंदर हम अपना मटा नाट करेंगे हमें एक मिनट इसे ऐसे ही भूलेंगे तो क्योंको हमने खड़गर मसाले डाले हैं इसके फिलेवर हमें मटन के अंदर चाहिए बहुत अच्छी खुल्बू आ रही है इसमें अब हम इसमें जही आट करेंगे जो हमने जही लिया है थोड़ा सा दही हमने उसमें डाल दिया था ताल मकानों में अब हम एक दो मिनट इसे दही के साथ भूलेंगे दही के डालने से मटन में इसमेल आती है आना बंद हो चुकी है क्योंकि दही इसमेल को मारता है अब हम इसे एक मिनट ऐसे ही बुनने देंगे अब इसका क्रेवी तयार कर लेते हैं देखिए हमने इसमें ताल मखाने और जो मीगे पीसी थी उसमें हम इसे जो हमने अद्रग लिया है हरी मिर्च ली है लैसून और टमाटर यह भी हम इसका पेस्ट बना लेंगे हमारा पेस्ट बन जाएगा हमारा पेस्ट बन जाएगा हमारा पेस्ट पहर हो चुका है मटन अच्छी तरह से बुन रहा है तो हम इसमें स्वादर रुसान नमक डालेंगे मटन अच्छी तरह से बुन चुका हम मैस में कि हमने मसाला लिया है मैं भी वह आट कर दूंगी अच्छी तरह से बुन चुका हमारे मसाले मटन में में चुके है तेल आने लगा है इसमें हमें एक मिन हुआ है चलाते बैसे अब हमने पेस्ट पिसा है तो आम पेस डाल देंगे इसमें थोड़ा सा इसमें पाने डालेंगे ताम इसे एक दूमिने टोवर ऐसे ही बुन एंगे अक्रेचल पिक क्षाणी कर दोते हैं यह जजाए वह बहीं वह कोड़कों तो औरम क्यावन और यह रालाओके यहलाए अबकों लाए अशर बाहा है तुन पाले में इस बालाओके बालाओके कि अव मैं तब हमसा qui अंच değका है कि के हमें जुथ हुआ ज़लता है इसाल बॉनियट असल Bread мне दाल पकार में सीतिर लगाएंगे क्योंकि मतं देर से गलता है इसलिए पाक छुटी आपर मुझे पानी डातूँगी तो आमें पाच्छे सीटी लगाना है थोड़ा सावर पानी आड़ करना है मुझे पाच्छे सीटी आचुगे अब हम पुर्चे देल के आईजे देखिए आप हमारा मटन कितना अच्छा भून चुका है पाच्छे सीटी आ चुकी है मैं आपको आप चला के दिखाती हुआ देल अच्छा से आ गया है अब हम जो हमने ताल मखाने और मींगे दई में पी सीटी हम डाल देंगे इन्हे हम इसे एक दो मिनट भूनेंगे जो कि इसका मटन के अंदर बहुत अच्छा फिलेवर आता है इसमें उद्राशेगा बनाती है तेल आ जाएगा एक दो मिनट भून दोंगे तब मैं आपको उस्टार करके दिखाती हुआ आप देख सकते हैं हमारा तिल कितना अच्छा है मटन कोर्मे में मटन करी भी कहते हैं इसे अब मैं आपको सब करके दिखाती हुआ हमारा मटन कोर्मा तैयार है यही दिख स्पेशल है बक्रही दाने वाली है आप लोगों को भी इसी तरह बनाती है है मेरी तरह अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो मटन कोर्मेगी और मटन करी भी कहते हैं इसे मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बैल आइकन को दबा दीजिए जो भी मैं नई वीडियो डालू आप सबसे पहले देख सकते हैं ठैंक यूँ धन्यवाद विजब ट यह दो विपने खें पोर्मेट टेख बसेख सकते हैं उन्यवाद अच्छी आप देख सकता हैं घजजब दोन में जो आप से लिग रेसिए आप सकते हैं नई पन्यवाद